Friends, welcome to my YouTube channel math education में आपका स्वागत है। आज हम Reasoning के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं जो कि है Missing number से। तो चलिए इन क्वेश्चनों को कैसे सॉल्व करते हैं जानते हैं आसान से ट्रिक। तो वीडियो के अंत तक जरूर बन रही है ताकि आपको सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए और आपके एग्जाम में आए तो आप आसानी से सॉल्व कर लें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि हमारा भी सपोर्ट बने रहे। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात कीजिए। Missing number हमें यहाँ पास ज्ञात करना है। हमें पता करना होगा कि यहाँ पास बाईस कैसे है और यहाँ पास एक सौ दस कैसे है। तो देखिए अगर हम देखेंगे यहाँ पास, अगर हम देखेंगे एक सौ दस यहाँ पर कैसे आया, ग्यारह बीस तेरह को क्या किया है कि एक सौ दस यहाँ पास की वैल्यू आई है। तो देखिए अगर हम ग्यारह प्लस बीस प्लस तेरह करेंगे क्या एक सौ दस आएगा। अगर हम इन सबको गुणा करके देखते हैं, एक प्लस करने पे तो नहीं आ रहा, गुणा करके देखेंगे ग्यारह गुणे बीस करेंगे कितना आएगा दो सौ बीस, ऑलरेडी दो सौ बीस आ रहा है। अगर हम यहाँ पास कितना चाहिए एक सौ दस, तो यहाँ पास तेरह का गुणा कर देंगे इसमें तो और ज़्यादा वैल्यू आ जाएगी। हमें यहाँ पास चाहिए कितना एक सौ दस, तो एक सौ दस तो हमें मिल नहीं रहा, ना प्लस करने पे ना गुणा करने पे। तो हम क्या करेंगे, अब हम देखेंगे यहाँ पास, यहाँ पास बड़ी संख्या है और यहाँ पास थोड़ी उसके मुताबिक छोटी संख्या है, तो स्क्वायर करके देखते हैं, स्क्वायर करके प्लस करेंगे। तो अगर हम देखेंगे इन सब का स्क्वायर करेंगे अगर, तो ग्यारह का स्क्वायर कितना होता है एक सौ इक्कीस, तेरह का स्क्वायर कितना होता है एक सौ उनहत्तर, बीस का स्क्वायर कितना होता है चार सौ। तो अगर हम इन सबको पहले से जोड़ दें, देखिए चार सौ ऑलरेडी पहले से ही ज़्यादा हो जा रहा है, तो स्क्वायर करके सभी को प्लस करने पे तो नहीं आएगा एक सौ दस। तो हम क्या करेंगे, देखिए अब हम दो का स्क्वायर करेंगे, तेरह और ग्यारह का प्लस करेंगे और चार सौ से माइनस करके देखते हैं, तो एक सौ इक्कीस और एक सौ उनहत्तर को प्लस करके देखते हैं, नौ एक दस और छः दो आठ और एक नौ और यहाँ पास कितना है दो, दो सौ नब्बे, दो सौ नब्बे ग्यारह का स्क्वायर प्लस तेरह का स्क्वायर हुआ और यहाँ पास चार सौ ये बीस के स्क्वायर होगा, तो दो सौ नब्बे में, चार सौ में, सॉरी चार सौ में बीस के स्क्वायर में दो सौ नब्बे को घटा देते हैं तो कितना आएगा, देखिए जीरो नौ एक और यहाँ पास एक, एक सौ दस हमें मिल रहा है। कैसे मिल रहा है, बीस के स्क्वायर माइनस आप ग्यारह का स्क्वायर प्लस तेरह का स्क्वायर से हमें कितना मिल रहा है एक सौ दस। तो इसी प्रकार हम यही लॉजिक क्या इसमें लगा के देखते हैं तो हमारा बाईस आएगा कि नहीं आएगा, देखते हैं। अगर हम सात के स्क्वायर करें तो कितना आएगा उनचास, और चौदह के स्क्वायर कितने करेंगे तो कितना आएगा एक सौ छियानवे में उनचास जोड़ेंगे और तेरह का स्क्वायर करके माइनस करेंगे तो देखते हैं कितना आएगा, छः नौ छः पंद्रह और नौ चार तेरह एक चौदह और यहाँ पास दो, दो सौ पैंतालीस आ रहा है सात का स्क्वायर करके और चौदह का स्क्वायर करके प्लस करने पे। तो अब हम दो सौ पैंतालीस में तेरह का स्क्वायर घटाएंगे, दो सौ पैंतालीस में एक सौ उनहत्तर घटाएंगे तो कितना आएगा, देखिए कितना आएगा, एक सौ उनहत्तर घटाएंगे कितना आएगा छः और यहाँ पास चौदह में सात, सात और यहाँ पास कैंसिल छिहत्तर आ रहा है, हमें बाईस नहीं मिल रहा, तो हमारा लॉजिक काम नहीं कर रहा। तो हम अब कैसे इस क्वेश्चन को देखें, पर यहाँ पास एक सौ दस हमें कैसे मिला है, ग्यारह का स्क्वायर प्लस तेरह का स्क्वायर माइनस आप बीस के स्क्वायर करने पे हमें एक सौ दस मिल रहा है, तो कैसे मिल रहा है। अब हम थोड़ा सा दिमाग लगाने की कोशिश करेंगे। अगर हम ध्यान से देखेंगे संख्याओं को, यहाँ पास ग्यारह, यहाँ पास तेरह, यहाँ पास बीस है और यहाँ पास देखेंगे सात है, तेरह है, चौदह है। तो देखिए हम किए क्या हैं, अगर हम देखेंगे ग्यारह क्या है एक ऑड नंबर है, तेरह क्या है एक ऑड नंबर है, बीस क्या है एक इवन नंबर है। तो देखेंगे हम ऑड नंबर को स्क्वायर करके प्लस किए हैं, इवन नंबर से माइनस किए हैं। थोड़ा सा दिमाग लगाइए, देखिए ऑड नंबर को प्लस किए हैं स्क्वायर करके और इवन नंबर के स्क्वायर से माइनस किए हैं।
यहाँ पास हम देखेंगे क्या करने हैं, सात क्या है एक ऑड नंबर, चौदह क्या है एक इवन नंबर। तो हम यहाँ पास कर क्या रहे हैं, इवन नंबर और ऑड नंबर को प्लस कर रहे हैं और एक ऑड नंबर से माइनस कर रहे हैं, तो इसलिए हमारा आंसर गलत आ रहा है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पास, यहाँ पास भी हम ऑड नंबर सात को ऑड नंबर तेरह से तेरह के स्क्वायर से प्लस करेंगे और इवन नंबर चौदह के स्क्वायर से माइनस करेंगे। तो हमारा देखते हैं आ रहा कि नहीं। देखिए एक सौ उनहत्तर तेरह के स्क्वायर होगा और सात के स्क्वायर कितना होगा उनचास। इन दोनों को अब हम जोड़ेंगे और चौदह के स्क्वायर से माइनस करेंगे। देखिए नौ में नौ जोड़ेंगे अठारह, छः चार दस एक ग्यारह और यहाँ पास दो, दो सौ अठारह आ रहा है सात के स्क्वायर और तेरह के स्क्वायर प्लस करने पे। देखिए अब हम चौदह के स्क्वायर करेंगे, दो सौ अठारह में चौदह के स्क्वायर कितना होता है एक सौ छियानवे, एक सौ छियानवे में हम दो सौ अठारह माइनस करेंगे, देखते हैं कितना आ रहा है। आठ में दो और ग्यारह में नौ माइनस करेंगे दो और कैंसिल। देखिए यहाँ पास बाईस मिल रहा है हमें। तो हमारा लॉजिक क्या हो रहा है कि हम दो ऑड नंबर को स्क्वायर करके प्लस कर रहे हैं, एक इवन नंबर से माइनस कर रहे हैं। तो यहाँ पास हमारा ऑड नंबर सात है और यहाँ पास तेरह है। पर यहाँ पास हम ऐसे सोचते हैं कि जैसे यहाँ पास की वैल्यू और यहाँ पास की वैल्यू को प्लस किए हैं तो हम सोचते हैं यहाँ पास की वैल्यू सात और तेरह को प्लस करके इवन नंबर तेरह के स्क्वायर से माइनस कर देंगे तो आ जाएगा। पर यहाँ पास वो लॉजिक नहीं लग रहा है, यहाँ पास इवन नंबर और ऑड नंबर का लॉजिक लग रहा है। तो आप थोड़ा सा ध्यान से क्वेश्चन को देखिए। तो अब यहाँ पास देखते हैं यहाँ पास कैसे है। देखिए यहाँ पास इवन नंबर क्या है, इवन नंबर अठारह है, ऑड नंबर क्या है पंद्रह और ऑड नंबर नौ है। तो पंद्रह का स्क्वायर और नौ का स्क्वायर का जोड़ेंगे कितना आएगा। देखिए पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है दो सौ पच्चीस, नौ का स्क्वायर कितना होता है, नौ का स्क्वायर होता है ये इक्यासी, इक्यासी में पन और इक्यासी और दो सौ पच्चीस जोड़ेंगे कितना आएगा छः और आठ दो दस और यहाँ पास दो एक तीन, तीन सौ छः आ रहा है। तीन सौ छः में अठारह के स्क्वायर को माइनस करेंगे, तीन सौ छः में अठारह के स्क्वायर कितना होता है तीन सौ चौबीस, और तीन सौ छः को घटाएंगे तो यहाँ पास कितना आएगा। देखिए तीन सौ छः में हम घटाएंगे तो कितना आएगा, तो चार में चौदह में छः घटाएंगे तो कितना आएगा, चौदह में छः घटाएंगे तो आठ छः चौदह आठ, और यहाँ पास देखेंगे ये तीन सौ चौबीस है तो यहाँ पास एक आ जाएगा, यहाँ पास एक और तीन से तीन कैंसिल। देखिए यहाँ पास कितने मिल रहा है हमें अठारह, तो यहाँ पास की वैल्यू क्या आ जाएगी अठारह। अठारह हमारा देखेंगे किस option, option number D, option number D हमारा राइट आंसर हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था और थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन था और यहाँ पास दिमाग लगाने की कोशिश करनी थी, बस यह ये सिंपल क्वेश्चन नहीं था, आसानी से सॉल्व नहीं कर सकते हैं। तो I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे समझ में आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन हम देखेंगे दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक याद कीजिए। Missing number क्वेश्चन हमें यहाँ पास Missing number फाइंड करना है, तो हमें पता करना होगा कि हम क्वेश्चन को कैसे देखेंगे, ऐसे देखेंगे या तो हम ऐसे देखेंगे। अगर हम क्वेश्चन को ऐसे देखेंगे तो हम देखेंगे पाँच और आठ को क्या किया कि बारह आया। उसी प्रकार हम देखेंगे छः और सात को क्या किया, क्या पास चार आया। और अगर हम क्वेश्चन को नीचे की तरफ देखते हैं, देखिए नीचे की तरफ देखेंगे तो हम देखेंगे पाँच और छः को क्या किया, क्या पास चार है। उसी प्रकार हम देखेंगे आठ और सात को क्या किया, क्या पास नौ आया है।
सेम हम उसी प्रकार बारह और चार को कुछ करके यहाँ पास की वैल्यू ला लेंगे। देखिए अगर हम यहाँ पास क्वेश्चन को ऐसे देखते हैं, क्योंकि यहाँ पास बड़ी संख्या हमको दिख रही है एक, तो देखेंगे हम क्वेश्चन को ऐसे देखते हैं, आठ और पाँच को अगर हम जोड़ेंगे तो आठ और पाँच को जोड़ेंगे तेरह आ रहा है, इसमें माइनस एक करते हैं तो हमें बारह मिल जाएगा। तो क्या हमें यहाँ पास की संख्या को देखते हैं, सात और पाँच, सात और छः को जोड़ेंगे तो छः दूनी बारह एक तेरह, तेरह में एक माइनस करेंगे तो क्या हमें चार मिलेगा? नहीं मिलेगा। तो हमारा ये लॉजिक काम नहीं करेगा। तो हम ध्यान से क्वेश्चनों को देखें, संख्याओं को ध्यान से देखिए पहले क्या, पाँच आठ बारह छः सात चार चार नौ क्वेश्चन मार्क। तो कैसे क्वेश्चन सॉल्व होगा देखिए, अगर हम ध्यान से देखेंगे तो पाँच और आठ क्या है, पाँच और आठ को अगर हम माइनस करके देखते हैं, प्लस करके देख चुके, माइनस करके देखेंगे कितना आएगा, पाँच में आठ माइनस करेंगे कितना आएगा तीन, और अगर हम तीन में खुद से चार का मल्टीप्लाई कर दें, चार का गुणा कर दें, कितना आ जाएगा हमें बारह में मिल जाएगा। हमें बारह ही तो लाना था, कैसे भी करके बारह लाना था। देखिए अब यही लॉजिक क्या इसमें काम कर रहा है, सात और छः को माइनस करेंगे कितना आएगा, सात और छः को माइनस करेंगे कितना आएगा एक, एक में हम चार का मल्टीप्लाई करेंगे, जैसे इसमें चार का गुणा किए तो हमें मिल रहा है यहाँ पास चार। इसी प्रकार हम देखेंगे चार और नौ को माइनस करेंगे कितना आएगा पाँच, और पाँच में हम फिर चार का गुणा कर देंगे कितना आएगा चार पंचे बीस। तो यहाँ पास की वैल्यू हमें क्या मिल रही है बीस। तो बीस देखेंगे ऑप्शन में है क्या, ऑप्शन नंबर सी में है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे समझ में आया होगा और आपके एग्जाम में आएगा तो आसानी से सॉल्व कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक दीजिए Missing number के। ये भी क्वेश्चन सारे क्वेश्चन Missing number से हैं, यहाँ पास हमें Missing number फाइंड करना है। देखिए इस क्वेश्चन को भी दो तरीके से देख सकते हैं, या तो यह ऐसे या तो ऐसे, क्योंकि Missing number हमें यहाँ पास फाइंड करना है। देखिए हम क्या करेंगे, अगर हम क्वेश्चन को ऐसे देखें तो हम देखेंगे अठारह और सत्ताईस को क्या किया जाए कि नौ आ जाए, चार और नौ को क्या किया जाए कि तीन आ जाए। उसी प्रकार देखें दो और चार को क्या किया जाए कि आठ आ जाए, सेम चार और बारह को क्या करें कि यहाँ पास क्वेश्चन मार्क की जगह वैल्यू मिल जाए। तो अगर हम क्वेश्चन को इस प्रकार देखेंगे तो फिर इन तीनों को क्या किया जाए कि चार आ जाए, कि यहाँ पास की वैल्यू को क्या किया जाए इन सबको बारह आ जाए, सेम यहाँ पास तीनों को क्या किया जाए क्वेश्चन मार्क की जगह में वैल्यू मिल जाए। तो देखिए हम क्वेश्चन को कैसे देखेंगे, ध्यान से पहले संख्याओं को देखिए, पैटर्न समझने की कोशिश करिए। क्या आठ है, चार है, दो है, यहाँ पास चार है, सत्ताईस है, नौ है, चार है, बारह है। तो क्या समझ में आ रहा है, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। अगर हम देखेंगे इन सबको प्लस करेंगे तो चार हमें छोटी संख्या, बहुत सारी छोटी संख्या चार नहीं मिलेगी, तीनों से अगर प्लस करें तो यहाँ पास चार नहीं मिलेगा। तो अगर हम इनमें हम देखेंगे आपस में गुणा करेंगे तो ऑलरेडी माइनस करके देखते हैं। देखिए अगर हम आठ और चार का माइनस, आठ में चार का माइनस कर दे तो कितना मिल जाएगा हमें चार मिल जाएगा, पर ये दो कहाँ जाएगा। अगर यहाँ पास मान लीजिए आ रहा ठीक है, वैसे ही सत्ताईस में नौ माइनस करेंगे तो क्या यहाँ पास बारह आएगा, नहीं आएगा। तो हमें ये लॉजिक नहीं मिल रहा। अब थोड़ा सा क्वेश्चनों को ध्यान से देखिए कैसे आएगा वो।
अगर हम आठ में चार का भाग कर दें, देखिए चार का भाग करेंगे तो कितना आएगा दो, और इस दो का इस दो से गुणा कर दें, गुणा कर दें कितना आ जाएगा चार, दो गुणे दो चार आ जाएगा। सेम यही लॉजिक लगाएंगे, सत्ताईस में नौ का भाग करेंगे कितना आएगा तीन, तीन नवा सत्ताईस, तो और तीन का इस चार से गुणा कर दे तो कितना आएगा चार तीन बारह। हमें लॉजिक मिल रहा है, तो सेम यही लॉजिक इसमें लगाएंगे। क्या करेंगे नौ में तीन का भाग करेंगे कितना आएगा तीन बार में जाएगा, तीन का हम आठ में गुणा कर देंगे तो कितना आएगा आठ थ्री चौबीस। तो यहाँ पास की वैल्यू क्या आ जाएगी चौबीस। चौबीस देखेंगे किस ऑप्शन में, देखेंगे ऑप्शन नंबर डी में, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाता है। I hope ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे समझ में आया होगा। आप क्वेश्चनों को थोड़ा सा ध्यान से देखिए कि संख्याएं कैसी है। आप यहाँ पास थोड़ा सा ध्यान देते तो यहाँ पास देखेंगे अगर चार और दो का चार में हम अरे आठ में चार का भाग कर देते तो दो आ जाता और दो में दो का गुणा करते तो चार आ जाता। लॉजिक आसानी से मिल जाता। बस क्वेश्चन को थोड़ी देर ध्यान से देखिए और पैटर्न समझने की कोशिश करिए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगर आपके एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए क्या है। अगर हम देखेंगे यहाँ पास दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात कीजिए। यहाँ पास Missing number हमें फाइंड करना। देखिए चार सौ बीस है, दो सौ तेरह है, यहाँ पास दो सौ ग्यारह है। देखिए दो सौ ग्यारह यहाँ पास आया कैसे, देखिए अगर हम ध्यान से देखेंगे क्वेश्चन को तो यहाँ पास चार और दो और दो सौ और चार सौ पहले देखते हैं। चार सौ है, चार सौ बीस और यहाँ पास दो सौ तेरह है, यहाँ पास कितना है दो सौ ग्यारह। कैसे आया यहाँ पास दो सौ ग्यारह? उसी प्रकार हम यहाँ पास Missing number फाइंड करेंगे। तो देखिए अगर हम इन सबको प्लस करेंगे, माइनस कर दें, मान मान लीजिए इसमें माइनस करते हैं, क्या माइनस करने पे चार सौ बीस में दो सौ तेरह माइनस करेंगे तो क्या दो सौ ग्यारह आएगा? देख लेते हैं। चार सौ बीस में दो सौ तेरह माइनस करेंगे तो क्या आएगा, दस में तीन सात, ऑलरेडी पहली संख्या नहीं आ रही तो क्या आएगा? तो देखिए माइनस करने पे तो नहीं आ रहा। अब क्या करेंगे, अगर हम भाग करते हैं दो सौ, दो सौ बीस में तेरह का भाग, दो सौ बीस में दो सौ तेरह का भाग करेंगे तो क्या दो सौ ग्यारह आएगा? नहीं आएगा, क्योंकि ये लगभग लगभग डबल है, बस इससे ज़्यादा नहीं है, दो बार में चला जाएगा भाग। तो अब हम क्या करें, अब ध्यान से क्वेश्चन को देखेंगे अगर हम, तो चार और दो सौ छः सौ हो रहा है, मतलब इसका तीन गुना हो रहा है। देखिए दो सौ यहाँ पास देखेंगे और यहाँ पास चार सौ या दो सौ देख लेते हैं, बीस और तेरह को छोड़ देते हैं, चार और दो को जोड़ते हैं तो छः, यहाँ पास कितना है दो, इसका तीन गुना हो रहा है। तो अगर हम इन सबको जोड़ लेते हैं, इनको प्लस करते हैं, देखिए कितना आएगा चार सौ बीस और चार सौ बीस और दो सौ तेरह, तो तीन और दो तीन और चार दो छः, तीन सौ तैंतीस आ रहा है, छः सौ तैंतीस आ रहा है, सॉरी छः सौ तैंतीस आ रहा है, छः सौ तैंतीस, छः सौ तैंतीस में हम अगर हम दो सौ ग्यारह का भाग कर दें, दो सौ ग्यारह का, देखिए दो सौ ग्यारह का भाग करेंगे तो कितना आएगा, देखिए दो सौ ग्यारह का अगर हम भाग करेंगे इसमें तो कितना आएगा, देखिए कितनी बार में जाएगा, देखिए दो से दो तीन, तीन दूनी छः और ग्यारह तेईस तैंतीस, तैंतीस, तैंतीस बार में मतलब तैंतीस आ रहा है। मतलब यहाँ पास देखिए अगर हम तीन से मतलब देखिए यहाँ पास कितना है, तीन बार में हमें यहाँ पास दो सौ ग्यारह लाना है ना, दो सौ ग्यारह से क्या भाग करें, इसमें हम छः सौ तैंतीस आ रहा है, तो इसमें अगर हम तीन से भाग करें तीन बार में जाएगा तो तीन दूनी छः और तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन, दो सौ ग्यारह कैसे आ रहा है, ऐसे आ रहा है। अगर हम देखें कि इन दोनों को जोड़ने पे हमें छः सौ तैंतीस मिल रहा है, छः सौ तैंतीस में हम तीन का भाग करें थे तो यहाँ पास हमें दो सौ ग्यारह मिल रहा है। तो हम सेम यही लॉजिक लगाएंगे, आठ और आठ सौ तीस, छत्तीस और आठ सौ बारह को जोड़ के तीन से भाग कर देंगे तो हमें वैल्यू मिल जाएगी आठ सौ तीस, आठ सौ छत्तीस और एक सौ बारह जोड़ेंगे तो कितना आएगा, छः दो आठ तीन, तीन एक चार और आठ एक, छः दो आठ तीन एक चार और आठ एक नौ, नौ सौ अड़तालीस मिल रहा है हमको, नौ सौ अड़तालीस, नौ सौ अड़तालीस में हम तीन का भाग करेंगे कितना आएगा, तीन त्रिकाई नौ, तीन त्रिकाई नौ, अड़तालीस में कितने बार में जाएगा, सोलह तीन अड़तालीस, सोलह बार में तीन सौ सोलह मिल रहा है हमें वैल्यू। यहाँ पास की वैल्यू क्या है, हमें तीन सौ सोलह मिले। तीन सौ सोलह किस ऑप्शन में देखेंगे, option number B, option number D हमारा, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। I hope ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमारा।